जय करवा चौथ माता की। भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। करवा चौथ के दिन जरूर खाएं एक चीज। करवा चौथ का व्रत सबसे बड़ा व्रत होता है। सुहागन महिलाओं का यह बड़ा व्रत है साल का, और इस बार तो करवा चौथ पर चार चार महाशुभ योग पड़ रहे हैं। करवा चौथ के दिन सुहागन महिलाएं पति की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती हैं। तो आज के दिन आप व्रत रखें, पूरे दिन उपवास निर्जल व्रत रखा जाता है और चंद्रमा को अर्घ देने के बाद में यह व्रत खोला जाता है। तो जब आप चंद्रदेव को अर्घ दे लें उसके बाद में आपको प्रसाद खाना है। ये चौथ माता का, भगवान गणेश जी का आशीर्वाद है, इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। इस दिन कई राशियां हैं जिनका योग बहुत ही अच्छा है, तो भगवान की कृपा से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। करवा चौथ के दिन खान पीन का विशेष रूप से घर वाले ध्यान रखें, क्योंकि महिलाएं व्रत रखेंगी तो आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। घर में कोई भी तामसिक भोजन ना बने, पूरा श्रृंगार करें और साथ ही सोलह श्रृंगार सासू माँ को मंसने के लिए रखें, थाली सजा करके रखें, उसमें आप मीठा और पुष्प, एक लोटा जल, आप सभी सामग्री एकत्र कर लें और जो बायना मंसने के लिए वो भी रख लें, मटरी रख लें। और उसके बाद में पाँच बजे से लेकर के सात बजे के बीच में आप कथा श्रवण करें और फिर आठ, साढ़े आठ, नौ बजे या साढ़े नौ बजे तक चंद्रमा निकलते हैं। टाइम तो आठ बजे का है, लेकिन साढ़े नौ बजे तक, नौ बजे तक चंद्रमा निकलते हैं। अर्घ दे करके आप व्रत खोलें। जब आप चंद्रदेव को अर्घ देंगे उस समय आप अपनी इच्छा बोलें और पति के हाथ से पानी पी करके, मीठा खा करके ये व्रत खोला जाता है। फिर आप अपने घर का खाना खाएं, थोड़ा सा घर का खाना पहले जरूर खाएं। और जो प्रसाद आपने चौथ माता के सामने आप कथा सुनेंगे उस समय केले का फल और नारियल, ये चीज़ें, या केले का फल ही रख दें आप, एक फल जरूर रखना है आपको चौथ माता के सामने, और कथा का श्रवण करेंगे। जब आप व्रत खोल लें तो वह प्रसाद आपको जरूर खाना है। चौथ माता का ये आशीर्वाद है और इससे मनोकामना बहुत जल्दी पूरी हो जाती है। इस दिन भगवान गणेश जी की पूजा का विशेष महत्व है, तो भगवान गणेश जी को दुर्वादल चढ़ाएं, तेले गुड़ के लड्डू चढ़ाएं, भगवान गणेश जी को आग के पत्तों की माला बना करके पहनाएं, इससे मनोकामना पूरी होगी। एक दीपक भगवान गणेश जी के सामने चौमुखी जलाएं, एक दीपक पीपल वृक्ष के नीचे जला के परिक्रमा करें, एक दीपक भगवान शिव और माता पार्वती के सामने जलाएं। ये उपाय आपको जरूर करने हैं। ये उपाय करने से आपकी मनोकामना पूरी होगी और पूरे पवित्रता के साथ में ये व्रत रखें। जीवन में जो भी कष्ट हैं, परेशानी है, सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी और आपको विशेष आशीर्वाद प्राप्त होगा।
मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली और शुभ रहने वाली हैं। और साथ ही जो सिंदूर है उसका बड़ा महत्व होता है, तो चौथ माता के सामने वो सिंदूर रखें और फिर उसमें से आप मांग जरूर भरें, आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा चौथ माता का। और इस दिन ये चीज़ केले का फल आपको जरूर खाना है। जय चौथ माता की।